नमस्कार, स्वागत है आप सभी का स्टेट लाइव में। मैं हूं आपके साथ कुमार कुणाल धीरज। बिहार विधानसभा के नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव देर रात अपने 10 सर्कुलर रोड स्थित आवास से आभार यात्रा के लिए रवाना हुए। इससे पहले उन्होंने मीडिया से बातचीत की और बिहार के NDA सरकार पर जमकर हमला बोला। तेजस्वी यादव ने कहा कि इस यात्रा के दौरान कार्यकर्ताओं से मुलाकात करेंगे। कार्यकर्ता पार्टी की रीढ़ की हड्डी हैं और उनसे नेता का सीधा संपर्क होना बेहद जरूरी है ताकि प्रॉपर फीडबैक मिल सके और संगठन और मजबूत हो सके। तेजस्वी ने आगे कहा कि नवंबर दिसंबर में हम लोग फिर संगठन को मजबूत करने के लिए जनता के बीच घूमेंगे। वहीं तेजस्वी यादव ने आरक्षण पर कहा कि राष्ट्रीय जनता दल सड़क से लेकर सदन तक और अदालत में भी इसके लिए लड़ना पड़े तो हम लड़ेंगे और किसी भी कीमत पर जो आरक्षण है उसको शेड्यूल नाइन में डलवा कर रहेंगे। हम लोगों ने सुप्रीम कोर्ट में पिटीशन डाला है और इसमें नोटिस हुआ है और हम लोग अपनी तरफ से जब डेट आएगी तब मजबूती से अपना पक्ष रखेंगे। तेजस्वी यादव ने बिहार में हो रही क्राइम को लेकर कहा कि कुछ दिन पहले ही हमारे पार्टी के विधायक की पत्नी का अटल पथ पर चेन छीन लिया गया था। ये घटनाएं लगातार हो रही हैं। मर्डर, लूट, डकैती, रेप हो रही है, कोई पूछने वाला है क्या? अपराधी बेलगाम घूम रहे हैं। अपराधियों का मनोबल काफी बढ़ गया है। मुख्यमंत्री चुप हैं, दो दो उप मुख्यमंत्री हमको गाली दे रहे हैं। घटना तो इनके राज में हो रहा है और गाली हमको दे रहे हैं। पुलिस का ट्रांसफर पोस्टिंग एसपी डीएसपी का कैसे होता है वह सबको पता है। बिहार में क्या खेल हो रहा है यह सब जानते हैं। मुख्यमंत्री का पूरी तरह से इकबाल खत्म हो गया है। अब मुख्यमंत्री का एक ही काम रह गया है, अपराधियों को मुख्यमंत्री आवास बुलाओ और उनके घर जाओ तो अपराधियों का मान बढ़ेगा ही बढ़ेगा। वहीं भारतीय वायुसेना द्वारा 48वीं वाहिनी सशस्त्र सीमा बल एसएसबी जयनगर में एक विशेष प्रशिक्षण सत्र का आयोजन किया गया। इस सत्र का उद्देश्य आधुनिक तकनीक के साथ बढ़ते ड्रोन खतरों से निपटने और उनसे बचाव के तरीकों पर सशस्त्र सीमा बल के जवानों को प्रशिक्षित करना था। इस विशेष प्रशिक्षण सत्र में ड्रोन के माध्यम से संभावित खतरों की पहचान, उनसे होने वाले सुरक्षा उल्लंघनों और खुफिया जानकारी लीक होने की संभावनाओं पर विस्तृत जानकारी दी गई। इसके साथ ही जवानों को ड्रोन के उपयोग से संबंधित जोखिमों का आकलन, उन्हें निष्क्रिय करने की तकनीक और समय पर प्रभावी सूचना संप्रेषण के तरीकों पर भी प्रशिक्षित किया गया।
भारतीय वायुसेना के विशेषज्ञों flight lieutenant Pranay Bhagat, flying officer Mehul Gupta और अन्य दो कार्मिकों ने ड्रोन हमलों और निगरानी के संभावित खतरों के बारे में विस्तृत जानकारी दी और किस प्रकार के परिष्कृत उपकरण और तकनीक का इस्तेमाल करके इन खतरों से निपटा जा सकता है, इस पर जोर दिया। इसके साथ ही ड्रोन विरोधी तकनीक और उपकरणों के उपयोग, सतर्कता बनाए रखने और सूचना के त्वरित प्रसार पर भी गहन चर्चा की गई। वहीं गया में 112 चालक सुबह से काम को बंद कर दिए, जिसके कारण शहर में 112 की गाड़ी काम नहीं कर रही है। यानी कि अगर किसी को किसी प्रकार की समस्या हो तो डायल 112 आपके पास नहीं पहुंचेगी, क्योंकि 112 के सभी चालक अपनी मांगों को लेकर हड़ताल पर चले गए हैं और जब तक मांगे पूरी नहीं होंगी तब तक डायल 112 की गाड़ी नहीं चलाएंगे। वहीं डायल 112 के सीनियर सुनील सिंह ने कहा कि डायल 112 का जो एसओपी है उसी की एसओपी का काम लिया जाना चाहिए, लेकिन गया जिले में ऐसा नहीं हो रहा है और थानेदार मनमानी कर रहे हैं। चालकों से नियम के विरुद्ध काम लिया जा रहा है। विरोध करने पर कहा जाता है कि नियम चेंज हो गया, लेकिन जब उनसे नए नियम की मांग की जाती है तो कुछ नहीं बताया जाता है। उन्होंने कहा कि हमारे चालकों का इस्तेमाल छापेमारी में किया जा रहा है, वहीं कई तरह से शोषण भी किया जा रहा है। छुट्टियां नहीं दी जा रही है। हम लोगों को 10 से 12 किलोमीटर की दूरी में ही होनी चाहिए, लेकिन यहाँ 100 किलोमीटर दूर तक ड्यूटी ली जा रही है। बांका जिले के आनंदपुर थाना अंतर्गत बेहरार गांव के करीब तालाब में डूबने से चार बच्चों की मौत हो गई। जानकारी के अनुसार चांदमारी पंचायत अंतर्गत बेहरार गांव की एक दर्जन बच्चियां मंगलवार सुबह 9 बजे के करीब कर्मा धर्मा पर्व पर सप्तमी स्नान करने गांव से कुछ दूर खाराबारी बहियार स्थित पोखर के करीब बने नहर में गई थी, जहां गहरे पानी होने के कारण पांच बच्चियां डूब गई। इस घटना को लेकर पास खड़ी बच्चियों ने इसकी जानकारी परिजनों को दी। सूचना पाते ही परिजन दौड़कर आए और ग्रामीणों के सहयोग से कड़ी मशक्कत के बाद पांचों बच्चियों को मूर्छित अवस्था में निकालकर आनन फानन में इलाज के लिए प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र सिमुलतला पहुंचाया, लेकिन सिमुलतला अस्पताल बंद रहने के कारण सभी बच्चियों को प्राइवेट क्लिनिक में उपचार कर बेहतर इलाज के लिए झाझा सदर अस्पताल भेज दिया, जहां डॉक्टर ने चारों बच्चियों को देखते ही मृत घोषित कर दिया। वहीं एक बच्ची का इलाज चल रहा है जो खतरे से बाहर बताई जा रही है।
भारत पाक युद्ध में देश के दुश्मनों के छक्के छुड़ाने वाले परमवीर चक्र विजेता वीर शहीद अब्दुल हमीद की गढ़वा शहर के मझियाओं मोड़ पर भव्य प्रतिमा लगाई जाएगी। अब्दुल हमीद की शहादत दिवस के मौके पर मंगलवार को गढ़वा विधायक झारखंड सरकार के मंत्री मिथिलेश कुमार ठाकुर ने प्रतिमा अधिष्ठापन के लिए भूमि पूजन किया। मंत्री ने अब्दुल हमीद की तस्वीर पर माल्यार्पण कर दीप जलाकर और नारियल फोड़कर शिलान्यास किया। मौके पर मंत्री मिथिलेश कुमार ठाकुर ने कहा, गढ़वा हर क्षेत्र में तेजी से विकास कर रहा है। 2019 के बाद गढ़वा पूरी तरह से बदला हुआ नजर आ रहा है। उन्होंने कहा कि आधारभूत संरचना के साथ साथ सामाजिक क्षेत्र में भी काफी कार्य हो रहा है। गढ़वा में भगवान बिरसा मुंडा, महात्मा गांधी, इंदिरा गांधी, जननायक कर्पूरी ठाकुर, अहिल्याबाई होलकर, वीर बाबा चौहरमल के बाद अब वीर शहीद अब्दुल हमीद की प्रतिमा लगाई जा रही है। इससे सामाजिक कार्यों में एक और नया अध्याय जुड़ गया है। मंत्री ने कहा कि महापुरुषों की प्रतिमा लगाने से हमें उनके प्रति श्रद्धा के साथ साथ आने वाली पीढ़ी को उनके बारे में, उनके इतिहास एवं उनके कार्यों को जानने का मौका मिलता है। उन्होंने कहा कि जो लोग समाज के जात पात, धर्म के नाम पर उसे बांटने की कोशिश करते हैं, उनके लिए अब्दुल हमीद की शहादत बहुत बड़ा संदेश है। झारखंड आंदोलनकारी मोर्चा ने राज्य बनने के बाद असली आंदोलनकारी को सम्मान नहीं देकर गलत लोगों को चिन्हित करने के खिलाफ आज झारखंड बंद की घोषणा की है। इसी को लेकर बोकारो स्थित धनबाद पुरुलिया मुख्य मार्ग को आंदोलनकारियों ने आईटीआई मोड़ के पास जाम कर दिया, जिसके चलते आवागमन पूरी तरह से बाधित हो गया। आंदोलनकारियों का कहना है कि झारखंड बनने के बाद भी जितनी भी सरकारी सुविधाएं हैं, किसी ने आंदोलनकारियों को सम्मान और प्रशस्ति पत्र देने का काम नहीं किया। जितनी भी सरकारें आई उन्होंने समुचित ध्यान नहीं दिया। गलत लोगों को चिन्हित कर आंदोलनकारी बनाया गया। हम चाहते हैं कि असली आंदोलनकारी जिन्होंने झारखंड राज्य के लिए आंदोलन किया है उन्हें सम्मान मिले। गढ़वा जन शिकायतों को त्वरित और प्रभारी निवारण के लिए गढ़वा पुलिस के द्वारा शिकायत समाधान का शुभारंभ टाउन हॉल गढ़वा में पलामू परिक्षेत्र के DIG YS Ramesh, DC Shekhar Jamuar, police अधीक्षक दीपक कुमार पांडे, विधिक सेवा प्राधिकार के सचिव रवि कुमार चौधरी के द्वारा संयुक्त रूप से दीप प्रज्वलित कर किया गया। डीआईजी ने कहा कि जन शिकायत समाधान में अपने समस्याओं को लेकर जनता की कई शिकायतों का त्वरित निष्पादन किया गया है। गढ़वा में भूमि माफियाओं से ग्रामीण काफी परेशान हैं। भूमि माफियाओं पर बहुत जल्द कार्रवाई होगी। गढ़वा डीसी ने कहा कि यह सरकार की अच्छी पहल है। जन शिकायत समाधान के जरिए आम जनता अपने मामले को त्वरित तरीके से निष्पादित करा सकते हैं।
देवघर जिले में जनता के साथ पुलिस संवाद कार्यक्रम का आयोजन किया गया। कार्यक्रम में आए लोगों ने अपनी अपनी समस्याएं बताई और अब तक पुलिस के द्वारा क्या सहयोग मिला है इसको लेकर कार्यक्रम में आए वरिष्ठ अधिकारी आईजी विजया लक्ष्मी के सामने अपनी बातों को रखा। संवाद कार्यक्रम में पहुंचे लोगों ने आईजी विजया लक्ष्मी के सामने अपने दर्द को बताते हुए कहा कि उनके साथ जो घटना हुई है उसे तो अब कोई नहीं टाल सकता, लेकिन जिनके द्वारा बर्बरता पूर्वक घटना की गई है उन पर कार्रवाई के लिए ठोस कदम उठाए जाएं। संवाद कार्यक्रम में आए कई लोगों के आंखों से आंसू छलक रहे थे तो कई लोग अपने दिल के दर्द को पुलिस के अधिकारियों के सामने रख रहे थे। लोगों के दर्द को सुनने के बाद आईजी विजया लक्ष्मी ने संबंधित थाना प्रभारियों को विशेष आदेश देते हुए सभी मामलों पर त्वरित कार्रवाई करने की बात कही। जनसंवाद कार्यक्रम में आए लोगों से पुलिस ने शहर में होने वाले छोटे से और बड़े से बड़े क्राइम के बारे में जानकारी ली। कार्यक्रम में आए महिलाओं ने अपनी सुरक्षा को लेकर समस्याएं रखी तो वही आम लोगों ने शहर में भू माफिया से जुड़ी समस्याओं को लेकर भी अपना पक्ष रखा। जनसंवाद कार्यक्रम में पहुंचे जसीडीह थाना के थाना प्रभारी रवि ठाकुर ने कहा कि इस तरह के कार्यक्रम से जनता की आवाज तो मजबूत होती ही है, साथ ही पुलिस को भी कई महत्वपूर्ण जानकारी दी जाती है ताकि लोगों के साथ वह जुड़कर अच्छे तरीके से काम कर सके। भारत सरकार के स्वास्थ्य विभाग ने मंकी पॉक्स को लेकर एडवाइजरी जारी कर दी है। राज्य सरकार को इसे लेकर सभी जिले में आइसोलेशन वार्ड बनाने का निर्देश देते हुए विशेष सतर्कता बरतने का निर्देश दिया है। बोकारो जिले में भी मंकी पॉक्स से निपटने के लिए 10 बेड के आइसोलेशन वार्ड बनाने का दावा किया गया है। बोकारो के civil surgeon doctor Abhay Bhushan Prasad ने बात कही है। उन्होंने कहा है कि केंद्र और राज्य सरकार से कोई ऐसा दिशा निर्देश और एडवाइजरी फिलहाल नहीं आया है, लेकिन मीडिया में खबरों को देखते हुए सदर अस्पताल में 10 बेड का आइसोलेशन वार्ड बनाया गया है और इस बीमारी से निपटने के लिए हम लोगों ने पूरी तैयारी कर ली है। जामताड़ा जिले के करमाटांड़ के निगराटांड़ पहाड़िया गांव में पिछले एक महीने में लगभग आठ लोगों की मौत हो गई है। हालांकि अभी तक यह पता नहीं चल पाया है कि इन लोगों की मौत किस बीमारी के कारण हुई है। गांव के लोगों ने बताया कि स्वास्थ्य विभाग उन्हें बेहतर इलाज नहीं दे पा रहा है। गांव में स्वास्थ्य विभाग के लोग केवल दवा देकर चले जाते हैं। गांव में करीब आधा दर्जन से भी अधिक लोग अभी भी बीमार पड़े हुए हैं। सरकार द्वारा कई तरह की योजनाएं चलने के बावजूद पहाड़िया समाज योजनाओं से वंचित है। कुछ लोगों के पास आयुष्मान कार्ड है, वहीं अधिकतर लोगों के पास आयुष्मान कार्ड भी नहीं है। लोगों ने बताया कि आयुष्मान कार्ड होने का भी कोई फायदा नहीं है।
अपने मवेशियों को बेचकर निजी डॉक्टर से इलाज कराना पड़ रहा है। गांव में स्वच्छता के साथ साथ जागरूकता की कमी भी देखी गई है। वहीं इस क्षेत्र के सारठ विधायक रणधीर सिंह भी गांव पहुंचे और पीड़ित परिवारजनों से मुलाकात की। मौके पर उपायुक्त कुमुद सहाय ने बताया कि पांच लोगों की मौत की सूचना है। हम लोग यहां के लोगों को बेहतर इलाज के लिए लगातार प्रयासरत हैं। स्वास्थ्य विभाग की ओर से डॉक्टरों की टीम गठित की गई है। सारठ विधायक रणधीर सिंह ने सरकार पर सवाल उठाए हैं। उन्होंने कहा कि सरकार के स्वास्थ्य विभाग लकवाग्रसित है, जनता के लिए कुछ नहीं कर पा रहा है। उन्होंने मृतक परिजनों को अपने वेतन से पच्चीस हजार देने की घोषणा की है और सरकार से प्रत्येक मृतक के परिवार को पांच लाख देने की मांग की है। छत्तीसगढ़ की, जहां छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री विष्णुदेव साय और विधानसभा अध्यक्ष डॉक्टर रमन सिंह ने अयोध्या, बनारस, प्रयागराज, चित्रकूट, मैहर के लिए तीर्थ यात्रियों को लेकर जा रही तेरह बसों को शीतलबाड़ी से झंडी दिखाकर रवाना किया। मुख्यमंत्री विष्णुदेव साय ने यात्रियों को शुभकामनाएं देते हुए कहा कि शुभ अवसर पर जब भगवान गणेश घर घर में विराजमान हैं, आप लोग पांच तीर्थ के दर्शन के लिए जा रहे हैं। छत्तीसगढ़ राज्य सरकार ने प्रदेश के वरिष्ठ नागरिकों को अयोध्या में रामलला के दर्शन करने के लिए रामलला तीर्थ दर्शन योजना प्रारंभ की है। यह योजना पूर्व मुख्यमंत्री डॉक्टर रमन सिंह के समय प्रारंभ की गई तीर्थ यात्रा योजना का ही एक विस्तार है। मुख्यमंत्री ने कहा कि कार्यकर्ताओं ने अपने समर्पण और मेहनत से विधानसभा और लोकसभा क्षेत्र में बीजेपी को ऐतिहासिक जीत दिलाई है। उनसे किए गए वायदे के अनुसार आज इस क्षेत्र के 600 कार्यकर्ता पांच तीर्थों की यात्रा पर जा रहे हैं। मुख्यमंत्री ने कहा कि तीर्थों के दर्शन के दौरान श्रद्धालु अपने घर परिवार के साथ छत्तीसगढ़ की खुशहाली समृद्धि के लिए भी आशीर्वाद मांगे। उन्होंने कहा कि छत्तीसगढ़ माता कौशल्या का मायका है और प्रभु राम का ननिहाल है। यहाँ सदैव खुशहाली हो, ऐसी कामना आप सभी तीर्थों के दर्शन के दौरान करें। मुख्यमंत्री विष्णुदेव साय आज राजधानी रांची, माफ कीजिएगा, रायपुर के एक निजी होटल में कार्टून वॉच पत्रिका द्वारा आयोजित कार्टून फेस्टिवल 2024 में शामिल हुए। मुख्यमंत्री विष्णुदेव साय ने कार्टून फेस्टिवल 2024 कार्यक्रम को संबोधित करते हुए कहा कि कार्टून एक ऐसी कला है जिसके द्वारा बहुत थोड़ी जगह में पूरी बात को स्पष्टता के साथ मनोरंजक और व्यंग्यात्मक ढंग से व्यक्त किया जाता है। छोटा सा कार्टून बड़ी बात कहता है। कभी-कभी संपादकीय में जिस बात को आधे पेज में लिखा जाता है उसे सिर्फ एक कार्टून के माध्यम से व्यक्त कर दिया जाता है। मुख्यमंत्री साय ने कार्टून फेस्टिवल में इंदौर के कार्टूनिस्ट इस्माइल लहरी को कार्टून के क्षेत्र में उनके विशेष योगदान के लिए सम्मानित किया। साथ ही उन्होंने कार्टून फेस्टिवल में संत तुलसीदास जी के दोहों पर आधारित कार्टून पुस्तक तुलसी सुगंध का विमोचन भी किया।
वहीं कार्यक्रम में विधानसभा अध्यक्ष डॉक्टर रमन सिंह ने कहा कि कार्टून एक ऐसा माध्यम है जो समाज को आईना दिखाता है। कार्टून कभी गुदगुदाता है तो कभी ऐसी कड़वी दवाई की तरह होता है जिसका परिणाम अच्छा होता है। कार्टूनिस्ट देश की परिस्थिति को कलम से अभिव्यक्त करता है, वह समाज को नई दिशा देता है। कार्टून और एनिमेशन समाज के सभी वर्गों को प्रभावित करते हैं। इस अवसर पर सांसद बृजभुवन अग्रवाल ने कहा कि कार्टूनिस्ट श्री त्र्यंबक शर्मा ने कार्टून की विधा को जिंदा रखा है। वे कार्यक्रम के जरिए नई पीढ़ी तक कार्टून को पहुंचा रहे हैं। आदिम जाति कल्याण मंत्री रामविचार नेताम ने नवा रायपुर स्थित मंत्रालय भवन महानदी में सभी विभागों के वरिष्ठ अधिकारियों की बैठक लेकर आदिवासी उपयोजना एवं अनुसूचित जाति उपयोजना मद से स्वीकृत कार्यों की वित्तीय एवं भौतिक प्रगति की समीक्षा की। मंत्री नेताम ने कहा कि सरकार के मंशानुरूप अनुसूचित जाति एवं जनजाति के लोगों को शासकीय योजनाओं एवं कार्यक्रमों का लाभ पहुंचाना सुनिश्चित किया जाए। मंत्री नेताम ने कहा कि केंद्र सरकार एवं राज्य सरकार द्वारा इन वर्गों के उत्थान के लिए निरंतर प्रयास किए जा रहे हैं। इन वर्गों की भलाई और अनुसूचित जनजाति उपयोजना क्षेत्रों के विकास के लिए पर्याप्त बजट दिया जाता है। बजट के प्रावधान के अनुरूप विकास एवं निर्माण कार्यों को समय सीमा में गुणवत्ता के साथ पूरा कराना हम सबकी जिम्मेदारी है। मंत्री नेताम ने उपयोजना क्षेत्रों में किन्हीं कारणों से कहीं-कहीं अधूरे या लंबित निर्माण और विकास के कार्यों को लेकर चिंता जताई और कहा कि यह स्थिति ठीक नहीं है। उन्होंने अधिकारियों को उपयोजना क्षेत्रों के विकास के लिए स्वीकृत सभी कार्यों को तेजी से पूरा किए जाने के निर्देश दिए। उन्होंने कहा कि छत्तीसगढ़ राज्य का पैंसठ प्रतिशत क्षेत्र अनुसूचित जनजाति उपयोजना क्षेत्र के अंतर्गत आता है। राज्य के 1100 से अधिक गांव अनुसूचित जाति बाहुल्य तथा 4000 से अधिक गांव अनुसूचित जनजाति बाहुल्य वाले हैं। इन क्षेत्रों और यहां के लोगों के उत्थान के लिए बीते तीन सालों में लगभग एक लाख करोड़ रुपए का बजट उपलब्ध कराया गया है। समय सीमा में बजट का शत प्रतिशत उपयोग हो और इसका लाभ उन लोगों को मिले जिसके लिए ये राशि प्रावधानित है। रायपुर में जलभराव को लेकर बीजेपी ने रायपुर नगर निगम के महापौर का इस्तीफा मांगा है। भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश महामंत्री संजय श्रीवास्तव ने महज दो घंटे की बारिश में ही शहर के अमूमन सभी इलाकों में जलभराव और छोटी बड़ी सभी नालियों से पानी की निकासी नहीं होने के लिए महापौर एजाज ढेबर को खूब खरी कोटी सुनाई है। संजय श्रीवास्तव ने कहा कि एक तरफ बारिश के पानी में शहर डूब रहा है, वहीं दूसरी तरफ इस समस्या से शहर को निजात दिलाने में नगर निगम की कोई दुरुस्त व्यवस्था नहीं होने के कारण निगम की लापरवाही सामने आई है। महापौर को अपनी जिम्मेदारी लेकर पद से तत्काल इस्तीफा देना चाहिए। बीजेपी प्रदेश महामंत्री संजय श्रीवास्तव ने आरोप लगाया कि फाइलों में तो नालियों का निर्माण हो गया, नालों का निर्माण भी हो गया, लेकिन धरातल पर वह नाले और नालियां दिखाई नहीं दे रही हैं।
कांग्रेस के लोग शराब से लेकर कोयला, रेत, गोबर और यहाँ तक कि चुनाव की टिकट बेचकर भी पैसा कमाना चाहते हैं, लेकिन जो जवाबदेही रायपुर शहर की जनता के प्रति है उसमें भी भ्रष्टाचार करके काली कमाई का जो पैसा अपने कार्यकाल में कमाया है उसका उदाहरण जलभराव की स्थिति निर्मित होने से सामने आया है। यह वास्तव में रायपुर की जनता के लिए दुर्भाग्यजनक बात है। ऐसे महापौर को अपनी जिम्मेदारी लेते हुए तत्काल अपने पद से इस्तीफा देना चाहिए। खैरागढ़ में 9 सितंबर से लगातार 15 घंटों तक मूसलाधार बारिश होने की वजह से भयावह बाढ़ का रूप देखने को मिल रहा है, जिससे जनजीवन पूरी तरह अस्त व्यस्त और बेहाल रहा है। गौरतलब है कि 9 साल पहले भी यहां बाढ़ आ चुकी थी। उसके बाद भी इस बार जब अचानक आई तो बाढ़ के विकराल रूप ने प्रशासन की पोल खोल दी। नगरवासियों को बाढ़ और बारिश की पूर्व से कोई सूचना नहीं दी गई थी और न ही समय रहते उन्हें अलर्ट किया गया था, जिसका खामियाजा खैरागढ़ के इतवारी बाजार समेत अन्य चार वार्डों और निचली बस्ती के घरों से 12 फीट ऊंचा पानी घुस गया, जिसके कारण नगरवासियों और छोटे व्यापारियों को नुकसान उठाना पड़ा है। गौरतलब है कि अचानक आए हुए बाढ़ के कारण सुबह चार बजे लोगों के घर में पानी घुस गया। खैरागढ़ की तीन नदियां आमनेर, मुस्का और पिपरिया उफान पर रही, जिसकी वजह से यातायात व्यवस्था पूर्ण रूप से ठप रही। खैरागढ़ में जब प्रभावित क्षेत्रों में अफरा तफरी मच गई, परिस्थितियां जब हाथ से निकल गई, तब प्रशासन ने इसकी सुध ली और प्रभावित लोगों के रहने और खाने पीने की व्यवस्था कराई गई। नगरीय निकाय के 42 परिवारों के 275 लोगों को नगर के प्रशासनिक भवन में रहने और खाने की सुविधाएं मुहैया कराई गई। जबलपुर में अधिवक्ता संघ द्वारा कासगंज में महिला अधिवक्ता का अपहरण कर उसकी हत्या के विरोध में राष्ट्रपति के नाम ज्ञापन सौंपा गया। अधिवक्ताओं ने राष्ट्रपति से एडवोकेट प्रोटेक्शन एक्ट को लागू करने की मांग की है। अधिवक्ताओं का कहना है कि उत्तर प्रदेश के कासगंज में एक महिला अधिवक्ता का जिला न्यायालय गेट से कुछ असामाजिक तत्वों द्वारा अपहरण किया गया। दूसरे दिन महिला अधिवक्ता की लाश नाले में पाई गई। महिला अधिवक्ता की मौत के बाद से देश भर के अधिवक्ताओं में सुरक्षा को लेकर काफी रोष देखा जा रहा है। अधिवक्ता संघ के लोगों का कहना है कि वर्ष 2021 में एडवोकेट प्रोटेक्शन एक्ट का ड्राफ्ट तैयार किया जा चुका है, अब केवल उसे लागू करने की आवश्यकता है। और स्टेट लाइव में अभी के लिए इतना ही। नमस्कार।